इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे कि डॉक्टर भीम राओंवेटकर विश्युविद्याले में सपा छात्र संख के नेताओं ने लगा दिया है और यह ताला उन्होंने चात्रों की समस्याओं को लेकर लगाया है और लगातार अंदोलन कर रहे है आपको बता दे कि विश्विद्याले के दो गेटों पर सपा चात्रसंग के नेताओं ने ताला लगा दिया है ये ताला चात्रों की समस्याओं को लेकर लगा गया है लगातार सफाचात्र संग के नेता आंदोलन कर रहे हैं चात्रों की समस्या को लेकर आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ पर ताला लगा दिया गया है सपाथ शात्र संग के नेताओं द्वारा और लगातार यहां पर नारिबाजी की जा रही है और आंदोलन करते ही है शात्र यहां पर नजर आ रहे हैं आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि किस तरीके से हंगामा कर रहे हैं और गेट पर चड़ गए हैं यह ज्यादा जानकारी के लिए हम जोड़ रहे हैं हमारे समवद्दत लक्षमी राज के साथ तो लक्षमी बताईए कि क्या ही यह पूरा मामला क्यों इन्हों ने यहां पर ताला लगाया है आपकेte, पाहे हैं मैं आपको बता दोगे, विश्वद्ध जहला जितना पुराना है उस से कही जादा जो विश्वद्ध जहला की छात्रों की समस्त्रा गभी मांखशीड ना अना कभी डिक्री नहीं आना कभी result रिटा वक्स से ना आना कभी किसी माक्स का ना आना. ये सब समस्स Dafür şiakar जब होते हैं तो यहां पर आते हैं और उनकी समस्थ लिए जाने कि सिखा स्कारी काम के लिए जाये तो किस तरह काम किए जाते हैं. यूज एक काम को एक साल दो दो साल और कुछ-कुछ टो ऐसे मामिले हैं विशुत द्याले में, जो 25-25 साल से पड़े हुएं, वो आज ऐसे कि ऐसे ही पड़े हुए Έसी बात को ध्यान में रखते हुए जो लोग इसका सपा का हो चाहिा अलग कि छातिर संगेडन हो लगातार iki आप धणा फॉशु को समस्था एंतलं क shocked दूसरा जिससे जो चांटर उतने उसमें ताला लगा दिया एकुल मलाकर्ण जो लोग अंदर है और कुछ लोग जो बार है बाहर है इस तरह की अभी इस्तितियां पर बन हुई गया है जी लख्षमें ये बताई कि जैसे कि यहां इनों ने दो गेटों पर ताला लगा दिया ओलाही होंगी तो यह लगातार अंदॉलन करते रहेंगे कब तक आंदॉलन करेंगे क कि अंदॉलन का जारी रहे चश्की मधार हैशान हो रहागे और सब्सद्स एक वामलाब को हम बतातु जब विश्विडहल loss को में बनलबी पिछले साल उपराश्ट पती के लिए एक कम्रानगर के वज़ूर्ग थे उन्होंने आविदन करना चाहा था पर आविदन के लिए उनके पास मार्गशीर नहीं थी मला उनको 35-40 साल पहले यहां से गेरिशन उनने की ती नहीं के लिए वो मार्गशीर मांग रहे थे डिगरी मांग रहे थे अब बिशुर्द दहला ने पोविट के टाइम पे एक नई एक कारपनानली शुरू की थे उसमें कहा गया था और उसमें कहा गया था कि आपको जब विशुर्द दहला जब आपकी पूरी हो जाएगी तो आपको मार्गशीड और डिगरी साथ साथ दे दी जाएगी पर अब भी कुछ मामले ऐसे नजर आये कोई कि अभी हम विशुर्द दहला के बाहर ही खड़े हुए वहां पर जो हैल्प डेक्स है वहां पर लगातार सा चात्रों की संख्या लगी हुई और वो चात्र जो जो हैल्प डेक्स है वो बंद है जो कुछ चात्र मायूस हो के ब लगातार ताला लगा दिया गया तो कोई विश्विद्याले प्रश्वासन की तरफ से कोई प्रतिक्रिया सामने आई है कब तक इनकी समस्याओं का समाध्वानों का या यहीं आंदुलन चलता रहेगा और जो बच्चे है जो परिशान हो रहे हैं अपनी समस्याओं को लेकर क्या उनके समस्याओं का समाधान नहीं हो पाए नहीं? कर दिया, कल कर दिया, हो सकता एक साल लग जाए तो ये समस्याओं मलब लगादार बढ़ती रहती हैं और जो लोग माईल होते हो रहते हैं वाक्तर हमना विशुद देखा है जो पानी की टंकिये कभी छट के ऊपर को चड़ जाता है पानी की के ऊपर चड़ जाता है कुछ लो उनकी मलब उनकी मलब शाधी से पहले उनों ना कभी यहां से डिटी या कुछ किया होगा उसके बाद भी बच्क होगे के बच्चे होगे उसके बाद भी शक्तर लगा रही हैं तो ये बड़ा सोचने वाली बात है कि विशुद देल्ला की समस्यां लगातार सोधने का नाम पर उसके बार भी कोई निश्कर सामने नहीं आता कि कोई वाकियी में जो है इसका निशकर्ष निकलना आपको बता दूंकि आगरा में सबसे पराना जो विश्वजजहला यह था और यह जो विश्वजजहला की जो नीवें थी जो संबंदे संचालें तो पच्छिम बंगल त पच्छिम बंगल तक जो मलब दूसरे कही राज्यों में इसकी जो संबंदे जो कॉलेज चलते थे वहां तक इनकी दिविश्वजजहला मानने होते ही पर आपके यह यूपी में यूपी में किया सिर्फ आगरा में समिटके रहे गया है कि आगरा में ही पहले से जारवाग पर आपके टेर्वाग उनिविस्टी आगरा में इस इस इसाल जो अगरवन विश्विध ध्यलह जो प्रावइट खुली है अलिगड में पहले से ही मुश्लिम вес जी जाले है उसमें थे मंगल τον में उसमें अप पे घला और 港ी भी निग एगया गया तो मालने लगातार कॉल जो हमारे अगर हम बात करें तो हमारे जो पिता जी या तादा जी ऐसे जो पढ़ते थे जिनकी डिग्रियां लेकर वो लोग विश्यदों में विदेश जाते थे कुछ सांटिक्स बनता था कोई कुछ ऐसे कुछ आगरा कॉलेज में तो जो बड़े-बड़े जो नेता हैं वो क्या बोलते हैं उपराष्पती भी हमारे इस विश्यदाला से पढ़े हुए तो जो अच्छी क्रीम होती थी तो हैं पढ़ते थे पर आज ऐसे विश्यदाला में कोई अपढ़ना चाहते हैं जो जो इनके आसपास जो संबंदित जो कॉलेज हैं या फिर जो अपने अपने पैसे के आब में जो लोग नहीं पढ़ना चाहते हैं वो जो आशे विश्यदालों उस SI की बात करें तो प्राइवेट और सरकारी में लगातार वो एक जैसी तो थोड़ा से पैसे जादा देके वो प्राइवेट में चला जाता है तो उसे अच्छी सच्छा मिलती है वो अलगातार वो उसे सारे लेक्टर अटेंड करने को मिलती हैं यहां तो लेक्टर ही नहीं होते हैं तो ऐसे में अपना भविश्य कुछ खराब करेगा अगर किसी को अपने शादी के लिए या उसे पढ़ाई के लिए तो वह ऐसे विश्य जलों से डिगरी ले लेते हैं तो जिसको काबिल बना जिसे आगे बना है वो यहां से कतरा रहे हैं कतरा थे हम अब आगे हम्भी को पूछता तो भई तो भई क्या करें आश्य करें से अब दिशन ले तो आपकी ढिकरी किस काम दिया है, अगर आप नौकिरी भी लगती है, तो नौकिरी के लिए भी जब आउधर करते हैं, उसमें ख्रॉस ब्रइदुकीरिशन होता है, उसके लिए भी यह क्रॉस बेरिदुकीरितानी लगाते हैं, तो मझा ऐसी लाचार विजथा यहां पर चल पूरी तरीके से यहां पर अव्यवस्था बनी हुई है पूरी लगातार अब अब चात्रसंग द्वारा यहां पर आंदोलन किया जा रहा है अब जान के यहां पर अनधोलन को या फिर यहीं इस तरीके से अनधोलन को प्रक्ते रहेंगे डीए प्लाइस हिराएस दोगरा है क्यूंकि हम सही दो बज episodes हम कि तोव कि दो दर्जन करीब छातर से जो आंदुन में भाग ले रहे थे सपाक से और अब नजर में आ रहा है कि छिफ जो है एक दर्जन भी अब छातर नहीं है वो शांसी से बैठे हुए है वो इंतिजार कर रहे है कि कब अंदर प्रिशासन से उनसे कोई बारतलाब करने के लिए पर अभी जर पहले हैं पर पुलिस भी आई थी पुलिस के नाम पर सिर्फ एक पुलिस वाला एक सिपाई यहां पर आया था कि कि वह देखने के लिए कोई मलब तोड़ पोड़ या एसे कोई समस्से या कोई हो नी तकती ता उसको बस्तों सर्फ मेरेक मॉनिटरिंग के तोर पर वो आ आंदोलं कैसे आगे हो जाएगा किया जाएगा जी लक्ष में बहुत बहुत धन्यवादी है हमारे साथ चर्चा के लिए और मैं इतनी जानकारी देने के तो आपको एक बार फिर बता दे कि सपा छात्रसंग द्वारा यहां पर आंदोलं किया जा रहा है विश्वध्याले यानि कि अम्बिट कर विश्वध्याले के गेट पर इनुने त्हूंने ताला लगा दिया है और चात्रों की समस्याओं को लेकर यहां फोलों कर रहे हैं और विश्यवध्याले में जो व्यवस्थां चर्मराई हुई हैं उसको लेकर लगातार अंत्र一定要 लेकिन एक बात इसम मस्याओं को समाधान नहीं होगा